हाय हॉटीज़, मैं हूं सुजाता और आपका स्वागत है ट्राइड एंड टेस्टेड रेसिपीज़ के साथ Reality Kitchen में। आज Reality Kitchen में सीजनल विंटर स्पेशल bathua dal की रेसिपी बनाएंगे। वन पोट रेसिपी है ये, कढ़ाई में बनाएंगे, कुकर का यूज़ नहीं करेंगे और बहुत ही इंपॉर्टेंट टिप्स के साथ बनाएंगे। लेकिन रेसिपी में आगे बढ़ने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मुझे जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का नोटिफिकेशन भी दबा दें। तो bathua dal बनाने के लिए हम सबसे पहले bathua लेंगे, जो बहुत ही ज़रूरी है रेसिपी के लिए। एकदम ये सॉफ्ट हरा हरा bathua मिल रहा है आजकल सीज़न में। कई लोग इसे सब्जी वाले भैया से कटवा कर लेते हैं और फिर इसे वॉश करते हैं, पानी में सारे विटामिन एंड मिनरल्स बह जाते हैं। तो सही तरीके में हमें बथुए को इस तरह से क्लीन करते हुए ये मोटी वाली डंडियों को अलग कर देना है और सारे बथुए को साफ़ करके इस तरह से बथुए की पत्तियों को पानी में भिगो देना है। 1.5 लीटर के आसपास पानी लिया है मैंने, उसमें ये bathua भिगोया है। 5 मिनट के बाद कितनी सारी गंदगी निकल रही है। इस तरह से बथुए को निकाल कर एक छलनी में डाल देना है। आप चाहें तो छोटी छलनी का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैंने तो इसे हाथ से ही निकाल लिया है। और इस तरह से छलनी में डालने के बाद एक बार और साफ़ पानी से अच्छे से धो देना है। मेरा bathua काफ़ी साफ़ था, इसीलिए मैंने सिर्फ एक बार भिगोकर छलनी में डाला है। अगर आपको लगता है बथुए में मिट्टी बहुत ज़्यादा है तो आप ये भिगो के धोने वाला स्टेप 2 बार रिपीट कर सकते हैं। बथुए को इस तरह से अच्छी तरह से धोने के बाद इसका पानी ड्रेन होने के लिए इस तरह से मैंने किसी बर्तन के ऊपर रख दिया है। जब पानी ड्रेन हो जाएगा तो इसे इस तरह से हमें चॉप कर लेना है। बहुत ज़्यादा बारीक चॉप करने की ज़रूरत नहीं है, मोटा भी चलेगा। रेसिपी तो ये बहुत ही सिंपल है, बिगनर्स भी इसे आराम से बना सकते हैं, लेकिन मैंने इसमें कुछ मॉडिफिकेशंस किए हैं जो आपको बहुत पसंद आएंगे। और बातों ही बातों में ये bathua भी कटकर तैयार है। ये ना मटर जब छीलते हैं तो छोटे वाले दाने निकलते हैं, मैंने अलग कर लिए थे, ये भी यूज़ करेंगे रेसिपी में। और ये मैंने 3 टमाटर लिए हैं, इसकी हम प्यूरी बना लेंगे। ये देसी टमाटर हैं, अगर हाइब्रिड ले रहे हैं तो यहाँ पे 4 लेना। और ये अदरक, लहसुन और हरी मिर्च को बारीक काट लिया है। मैं सब्जी में लाल मिर्च नहीं यूज़ कर रही हूँ, इसलिए हरी मिर्च ज़्यादा ली है। और ये थोड़े से मूंगफली के दाने लिए हैं, कच्ची मूंगफली के दाने हैं। इसे इस तरह से पीस लेंगे ना तो इस तरह से इसका छिलका निकल आता है। दरदरा सा कुट जाने पर इस तरह से इसका छिलका अपने आप ही अलग हो जाता है, ये देखिए। और छिलका निकालने के बाद इसको थोड़ा दरदरा होने तक थोड़ा और पीसेंगे। ये काम आप मिक्सर के छोटे वाले जार में भी कर सकते हैं। और एक प्याज को मैंने बिल्कुल बारीक चॉप कर लिया है। और अब बारी आती है मस्टर्ड ऑयल की। इस रेसिपी को या तो हम देसी घी में बनाएंगे या मस्टर्ड ऑयल में, टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। मस्टर्ड ऑयल मेरी पर्सनल प्रेफरेंस है। मस्टर्ड ऑयल को हाई स्मोक पॉइंट तक हाई हीट पर थोड़ा गर्म करते हैं जब तक कि धुआं नहीं आ जाता, और उसके बाद गैस बंद करके थोड़ा ठंडा करते हैं। जब तक तेल ठंडा हो रहा है मैं 1 कप मसूर की दाल को निकाल कर साइड में धो लेती हूँ। और तेल ठंडा होने के बाद मैंने फिर से गैस ऑन कर दी है। गैस को लो हीट पर कर दिया है क्योंकि तेल अभी भी थोड़ा सा गर्म ही है। उसी थोड़े से गर्म तेल में, जिसको हम ल्यूक वार्म टेम्परेचर बोलते हैं, उसमें मैंने हींग डाली है और उसके बाद अदरक, लहसुन और हरी मिर्च तीनों साथ में ही डाल दिए हैं।
थोड़ा सा चला लेना है, बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं होने देना है। और 1-2 बार चलाने के बाद ही हमें अनियन डालने हैं। और अनियन को भी हमने भूनना नहीं है, बस 3-4 बार चलाना है जब तक ये ट्रांसलूसेंट हो जाते हैं। और उसके बाद हमने वो पीनट्स का पाउडर डाल देना है जो दरदरा हमने पीसा था। इन दोनों चीज़ों को हमने अच्छे से भूनना है। जब ब्राउन कलर आ जाए तब हमने टमाटर की प्यूरी डाल देनी है। और टमाटर की प्यूरी डालते ही हमें एक टमाटर कट करके भी डालना है। आप चाहें तो एक टमाटर अलग से कट करके डालने की बजाय सभी टमाटर की प्यूरी बना सकते हैं, लेकिन मैंने 3 देसी टमाटर लिए हैं जो खट्टे होते हैं और एक ये हाइब्रिड टमाटर लिया है जो ज़्यादा खट्टा नहीं होता है। इसे मैं चॉप करके यहाँ डाल रही हूँ। सब्ज़ी का फ्लेवर इससे बहुत अच्छा आता है। यहाँ पर मसाले को बहुत ज़्यादा भुनने की ज़रूरत नहीं है, हल्का सा चलाकर हम किचन के रेगुलर मसाले डालेंगे। इसमें मैंने हल्दी, धनिया पाउडर, टेस्ट के हिसाब से नमक, किचन किंग मसाला, बहुत अच्छा टेस्ट आता है इससे। ये सारे मसाले ऐड करके एक बार अच्छे से चलाएंगे। हीट हाई रखेंगे क्योंकि ऑयल सेपरेट होने तक हमने मसालों को कुक करना है। और वो जो टमाटर कट करके डाला था ना हमने, वो अगर सॉफ्ट नहीं भी हुआ है तो कोई टेंशन की बात नहीं। दाल और bathua जब कुक होंगे तब वो अपने आप सॉफ्ट हो जाएगा। 3 से 4 मिनट में ही ये देखिए ऑयल इस तरह से सेपरेट हो गया है। इस स्टेज पर हम वो मटर के दाने डालेंगे और एक बार अच्छे से चलाने के बाद हम इसमें bathua भी डाल देंगे। आधा किलो bathua लिया था मैंने, उसके डंठल निकालने के बाद अच्छे से साफ़ करने के बाद 350 ग्राम के आसपास ही बचता है। उसको मैंने कट कर लिया। तो अगर हम इस तरह से पकाएंगे ना इसे तो ये और भी कम हो जाएगा, लगेगा ही नहीं ये 350 ग्राम है। दिखने में भले ही ये कम हो गया है लेकिन एकदम पावर बूस्टर है। और अब हम इसमें गर्म पानी डालेंगे। गर्म पानी डालने से टाइम कम लगेगा, सब्ज़ी जल्दी बन जाएगी। और इसमें वो धुली हुई दाल भी इसी स्टेज पर ऐड कर देंगे। 2-3 बार अच्छे से धोना है और उसके बाद हमें यहाँ ऐड करना है। वैसे तो हम इस रेसिपी को प्रेशर कुकर में भी बना सकते हैं, पर उसमें वो टेस्ट नहीं आएगा जो टेस्ट इस तरह से बनाई हुई दाल में आएगा। हाई हीट पर एक अच्छा सा बॉयल आने देंगे और जो ऊपर झाग आ जाती है ना दाल कुक करते हुए, उसे इस तरह से निकाल देंगे। जितनी हो सके उतनी तो हम निकाल ही देंगे, ये हेल्थ के लिए अच्छी नहीं होती है। और अब इसे अच्छे से कवर होने वाले ढक्कन से ढककर 15 मिनट के लिए लो हीट पर कुक होने देंगे और उतनी देर में हम कोई दूसरा काम कर लेंगे। 15 मिनट्स के बाद चेक करेंगे। वाओ, कुक तो ये अच्छे से हो गई है, लेकिन अभी आपस में घुली मिली नहीं है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, इस तरह से इसको अच्छे से मैश कर देंगे। आप चाहें तो पाव भाजी मैशर से भी मैश कर सकते हैं। ये दाल घुली मिली बहुत अच्छी लगती है। और यहीं पर अगर ये बहुत ज़्यादा गाढ़ी है तो इसमें थोड़ा सा गर्म पानी डालकर आप कंसिस्टेंसी एडजस्ट कर सकते हैं, अगर आप थोड़ा पतली खाना चाहते हैं। पर हमारे यहाँ ये ऐसे ही चलती है तो मैंने इसमें पानी और नहीं डाला है। और इस स्टेज पर 1 टेबलस्पून फ्रेश मलाई ऐड करेंगे। बहुत अच्छा सा फ्लेवर आएगा, एक क्रीमी टेक्सचर आ जाएगा दाल में, बहुत अच्छा लगेगा। और मलाई के साथ साथ ही हम इसमें थोड़ा सा गरम मसाला, बिल्कुल 1 छोटी चम्मच ऐड करना है, इससे भी बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। और इसे ढक देना है लो हीट पर 5 मिनट्स के लिए।
और 5 मिनट्स के बाद वाह, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। दाल अच्छे से घुल मिल गई है, मटर भी पक गए हैं। अभी हम हीट बंद नहीं करेंगे, इसे अच्छे से इस तरह से चलाते जाएंगे ताकि और अच्छे से घुल मिल जाए। बस 1 मिनट तक अच्छे से चलाने के बाद हम गैस बंद कर देंगे। और ये देखो टेक्सचर तो आप देख ही रहे हो कैसा है, एकदम गाढ़ा गाढ़ा क्रीमी क्रीमी। बस अब हम इसे ढक देंगे और 15 मिनट के लिए इसे रेस्ट करने देंगे। किसी भी सब्ज़ी को हम इस तरह से बनने के बाद अगर रेस्ट देंगे 15 मिनट के लिए तो फ्लेवर्स उसमें और अच्छे से मिक्स हो जाते हैं। वैसे तो इस दाल को इस स्टेज पर हम सर्व कर सकते हैं, घर पे हम ऐसे ही सर्व कर देते हैं, लेकिन जब कोई गेस्ट आते हैं तो हम अलग से एक तड़का लगाते हैं। इससे दाल का टेस्ट भी अच्छा हो जाता है और देखने में भी बहुत अच्छी लगती है। और आपको तो पता है, मेरा मानना है कि खाना पहले आंखों से खाया जाता है। तो एक छोटा सा तड़का लगाते हैं, क्विक तड़का। देसी घी में मैंने साबुत लाल मिर्च डाली है, उसमें तिल डाले हैं। तड़के वाले पैन को कढ़ाई के बिल्कुल पास में ले आई हूँ और फिर इसमें कश्मीरी देगी मिर्च डाली है। इससे रेसिपी का कलर बहुत अच्छा आएगा, क्योंकि मैंने इसमें रेड मिर्च तो ऐड नहीं की थी, ग्रीन चिली से ही ये बनाई है, तो थोड़ा सा कलर कम आता है हरी मिर्च डालने से। और मैंने इसमें आधा तड़का डाल के अच्छे से मिक्स कर दिया है और आधा बाद में सर्विंग के टाइम यूज़ करूँगी। सी, थोड़ा सा ठंडा होने के बाद दाल का टेक्सचर मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए, बस अब हम इसे बोल में सर्व करेंगे और ऊपर से वही वाला तड़का जो मैंने आधा बचा के रखा था पोर कर दूंगी। एक बार आप बना के देखना इस तरीके से, बहुत ही अलग फ्लेवर आएगा, जैसे रेस्टोरेंट स्टाइल बिल्कुल bathua dal बन जाएगी ये। जब आप इसे खाएंगे ना तो आपको यकीन ही नहीं होगा, इतनी सिंपल सी रेसिपी को छोटे छोटे टिप्स के साथ, छोटी छोटी मॉडिफिकेशंस के साथ इतना इंटरेस्टिंग और टेस्टी बनाया जा सकता है। वैसे मेरे यहाँ ये दाल बथुआ की रेसिपी को बहुत पसंद करते हैं और इसे बाजरे और मक्की की रोटी के साथ खाते हैं। आप भी एक बार ट्राई करना, लेकिन अगर आप इसे लच्छा पराठा के साथ खाना चाहते हैं तो वो कॉम्बिनेशन भी बहुत अच्छा है। मैं लच्छा पराठा कैसे बनाती हूँ अगर आपको देखना है तो रेडी रेफरेंस के लिए इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और ऊपर कार्ड में शेयर कर दिया है। आपको ज़रूर पसंद आएगा, आप इस तरह से बना के देखना। और अगर आपको इसके साथ मक्की की रोटी खानी है तो ये मेरी रीसेंट रेसिपी है, बिल्कुल इसी रेसिपी की तरह बहुत ही सिंपल तरीके से दी है मैंने ये सरसों का साग और मक्की की रोटी की रेसिपी, जिसका लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर किया है, आपको पसंद आएगी। और हाँ, रेसिपी पसंद आई तो इसे शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलना।
मेरी ऐसी ही ट्राइड एंड टेस्टेड रेसिपीज़ के लिए मेरे साथ बने रहें। अपना और अपनों का ख्याल रखें। जल्दी ही मिलती हूँ अपनी अगली रेसिपी के साथ।